Hello students, welcome to PVR study. तो बच्चों, आज की इस क्लास में आप देखेंगे कक्षा नौ की NCERT गणित और आपका एक नया अध्याय शुरू हो चुका बेटा। एक्सरसाइज आपका थर्टीन शुरू हो चुका है, ठीक है, जिसका नाम है पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन। आज आप जो आप शुरू कर रहे हैं, इसमें आप थ्री डी आकृतियों के बारे में पढ़ेंगे, थ्री डायमेंशनल फिगर। वो क्या होता है, जैसे आपने पेपर देखा होगा, हाँ, पेपर जिसपे आप लिखते हैं, पन्ना वगैरह या चटाई वगैरह, ये टू डायमेंशनल फिगर हैं। या मैथ में अगर बात करें, आपने आयत पढ़ा है, वर्ग पढ़ा है, त्रिभुज पढ़ा है, ये सभी टू डायमेंशनल फिगर हैं। लेकिन अब आप क्या पढ़ोगे, इंग्लिश में बात करें तो आप क्या पढ़ोगे जानते हो? Cuboid, ठीक है, यानी घन और घनाभ, समझ रहे हो? एक एग्जांपल देख लो छोटा सा, देखो कुछ दिख रहा है आपको? आ, ये एक डिब्बा है ना, इसमें अगर आप ध्यान दो तो इसमें बेटा देखो ये लंबाई है इधर में, हाँ ठीक है, इधर में देखो चौड़ाई है, देखो चौड़ाई है, ठीक है, और ये ऊंचाई है ऐसे ऐसे, है ना, यानी इसमें लंबाई भी है, चौड़ाई भी है, ऊंचाई भी है, ये थ्री डायमेंशनल फिगर है, जिसे Cuboid आप कह सकते हो। क्यों ऐसे तो कोई बोलते हैं ना कुछ, क्यों भाई? ठीक है, एक चीज और समझो, जो आयत से आपका बनता है ये वर्ग से बनता है। ये देखो चारों तरफ लगभग बराबर लग रहा होगा, है ना, इसमें भी वही सब कुछ है। अगर आप ध्यान दो तो इसमें भी सब कुछ वही है। इसको डिब्बा में फेंका नहीं इतना दिन से, इसीलिए मैं रखा हूँ, कैमरे का डिब्बा था ये। ये थ्री डायमेंशनल फिगर है। इसमें आप देखो तो लेंथ भी है, ब्रॉड भी है, हाइट भी है, सब है, गहराई भी है ना। तो यही चीज आप पढ़ने वाले हो। जो फिगर पीछे बना है कुछ ऐसे ही बना है, समझ गए ना। इनका क्या पढ़ेंगे, आयत, जो भी क्षेत्रफल या जैसे भी क्वेश्चन में रहेगा वो सब चीजें हम लोग निकालेंगे। तो यहाँ से आप याद रखो, इसमें छह फेस होते हैं। देखो समझ लो छह फेस कैसे, एक इधर से है, एक नीचे हो गया दो, नहीं तो ऐसे सीधा सीधा समझो, एक इधर से, एक इधर भी होगा उसे जस्ट अपोजिट दो, हाँ, एक ऊपर तीन, दो, तीन हो गया, एक नीचे चार और एक इधर पांच और एक दूसरे साइड से छह। इसमें छह फेस होता है, याद रखना, ठीक है। अब तक जो आप लोग पढ़े हो वो छह फेस वाले नहीं थे, आप दो ही में पढ़ रहे थे, ठीक है। तो इस बात को आप लोगों को बहुत ही ध्यान से समझना है। अब चलिए क्वेश्चन देखिए, ध्यान दीजिए क्वेश्चन पे। क्वेश्चन में कह रहा बेटा 1.5 मीटर लंबा, 1.25 मीटर चौड़ा और 65 सेंटीमीटर गहरा प्लास्टिक का एक डिब्बा बनाया जाना है। यहाँ पर एक चीज ध्यान रखना, लंबाई ज्यादा बता रहा है ना, 1.5 मीटर लंबा यानी डेढ़ मीटर लंबा है, लेकिन चौड़ाई अगर आप देखो तो चौड़ाई लंबाई के तुलना में कम है, हाँ कम है ना, कह रहा 1.2 मीटर चौड़ी है और गहराई और कम है, सेंटीमीटर में दिया, इसे आप मीटर में चेंज करोगे तो 0.65 मीटर होगा। ये इतनी क्या है, गहरा है या ऊंचाई समझ सकते हो। ये डिब्बा बनाना है, कह रहा कि खुला रखना है, ऊपर का जो भाग है उसे खुला रखना है, ऊपर उसमें आपको कुछ भी चीज नहीं लगाना है, समझ रहे हो, ऊपर आपको उसे खुला रखना है।
आगे प्लास्टिक सीट की मोटाई को नगण्य मानते हुए कि सीट कितनी मोटी है उसको नगण्य मानते हुए डिब्बा बनाने के लिए आवश्यक प्लास्टिक क्षेत्र का प्लास्टिक का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। देखो समझो, यहाँ समझो, ये मान लो हमारा वो डिब्बा है जो बनाया जाना है। एक चीज ध्यान रखना, पीछे ये ऊपर खाली छोड़ना है, खुला कह रहा है इसको खुला छोड़ना है, इसको आपको नहीं गिनना है। ऊपर साइड क्या करना है, आपको नहीं गिनना है। जैसे समझ लो थोड़ा सा अच्छे से समझ लो, समझ रहे हो तो इसमें बड़ा धूल लगा इसलिए बड़ा गंदा लग रहा है ये। अब क्या बताऊं, देखो इसमें क्या करना है, ऊपर साइड आपको खुला छोड़ना है, ऊपर साइड खुला छोड़ना है, ऊपर साइड आपको कुछ नहीं लगाना है, ठीक है। ये चीज़ आपको खुला छोड़ना है, बाकी चीज़ों का आपको एरिया फाइंड करनी है। क्लियर, ठीक है। अब चलो मैं आपको बताता हूँ इस चित्र के माध्यम से। देखिए हमारा जो फिगर है इसमें थोड़ा देखने में ज़्यादा लंबाई चौड़ाई में अंतर नहीं लग रहा बेटा, लेकिन आप कुछ भी एक तरफ को मान लोगे, एक तरफ ज़्यादा है, ठीक है। 1.5 मीटर लंबा है, हम मान लेते हैं कि ये हमारी क्या थी, लेंथ थी, 1.5 मीटर लेंथ है ये। ये हाइट आपका जो हो गया वो कितना है बाबू, वो कितना है भाई, ये आपका हाइट हो जाएगा ना, किधर साइड में ये हाइट होगा, ये ये 0.65 मीटर है, जो कि पैंसठ सेंटीमीटर दिया, अभी मीटर में बदलना बता दूंगा, ठीक है। ये आपकी क्या हो जाएगी, चौड़ाई हो जाएगी, ब्रॉड। क्यों, यही तो होगा। आप लोगों को हो सकता है फिगर में थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा हो, क्योंकि ये फिगर थ्री डायमेंशनल है। हाँ देखो, ये आपका जो गहराई या फिर अगर हम ऊंचाई बात करें तो ये वाला होगा, ये आपका चौड़ाई है 1.25, ठीक है, ऐसे लिख लो, क्लियर। अब क्या करना है, हमें इसका एरिया फाइंड करनी है। देखो हमें निकालना क्या क्या है, एक मिनट समझो ध्यान से। देखो बाबू, सबसे पहले तो हमें आ, ये वाला आ, मैं कैसे खोल के बताऊं इसको फाड़ के, क्या, एक मिनट रुको। देखो बच्चों, इसको मैं ओपन करके ऐसे बता रहा हूं, यहाँ समझो, हमें ये लेंथ दिया है, ठीक है, समझ रहे हो, ये लेंथ दिया इधर साइड का, तो हमें इधर साइड का एरिया निकालना है, समझ रहे हो। इसका जस्ट उल्टा भी एरिया निकालना है, अगर मैं ऐसे इसको घुमा दूं तो इधर का भी एरिया निकालना है, ठीक है, और हमें इधर का भी एरिया निकालना है, समझ रहे हो, उस डिब्बे में, क्योंकि डिब्बा बनाना है बिल्कुल ऐसे ही। और हमें इसका जस्ट उल्टा अगर मैं घुमाऊं तो इधर का भी एरिया निकालना है, और हमें नीचे का भी एरिया निकालना है इसका, लेकिन ऊपर वाला छोड़ देना है। समझ में आया ना? हमें पांच तरफ का एरिया निकालना है बाबू, ठीक है, छह का नहीं, इसमें छह फेस है, समझ गए ना? डिब्बा से समझ लो, ये चित्र बिल्कुल ऐसे ही है, थोड़ा सा कम सही बना होगा लेकिन आपके बुक में दिया है तो बिल्कुल ऐसे ही बनाना है, समझ गए? अब चलो हम निकाल के आपको दिखाते हैं, फटाफट लिखो, लिखो दिया है लंबाई बराबर, लिखने वाली चीजें मैंने लिख दिया, ध्यान दीजिए। आप देखो बेटा, समझना है बाबू, बहुत ही ध्यान से समझो, भले टाइम कुछ लग जाए, समझ लो। लेकिन देखो हमें इसका एरिया निकालना है ना, तो सबसे पहले हम इस साइड का निकालेंगे। इसमें क्या क्या है, चौड़ाई है और ऊंचाई है, बोलो यही है ना, चौड़ाई और ऊंचाई है ना, इसमें लंबाई तो नहीं है ना इधर, नहीं ना। तो लिखो चौड़ाई को किससे लिखते हैं, बी से, ऊंचाई को एच से। तो आप क्या लिखोगे, बी इंटू एच।
ठीक है भैया, किसी भी सरफेस का अगर आप एरिया निकालते हो तो लंबाई चौड़ाई का गुणा करते हो ना, जैसे आयत में करते थे। अगर आपको बेसिक नहीं आता तो नहीं समझ में आएगा, बेसिक मैथ आपको आनी चाहिए, ठीक है। सबको जोड़ना है, प्लस इसका हमने कर लिया इधर साइड का। अब इसके जस्ट अपोजिट इसको घुमाओ डिब्बा, ध्यान दो ऐसे, इधर साइड का भी निकालना है, इसका भी बिल्कुल वैसे ही हो जाएगा बी इंटू एच, है ना, वही हो जाएगा ना भैया। तो यहाँ पे लिखते चलो बी इंटू एच, ये तो आपका हो गया दोनों तरफ का, इधर का साइड का हो गया, एक मिनट, इधर का हो गया और इधर का हो गया। अब देखो इसमें समझना है वो क्या, लंबाई और ऊंचाई कहाँ पे होगी, लंबाई और ऊंचाई किधर होगी, मैंने दोनों साइड का कर लिया। अब इधर का देखो, इधर का भी निकालना है, इधर का भी निकालना है। तो भैया इधर क्या है, लंबाई है और ऊंचाई है, तो दो ये भी हो जाएगा, एक फेस इधर और एक फेस इधर, तो दो बार इसको भी निकाल लोगे लंबाई और ऊंचाई का, तो प्लस एल इंटू एच, यानी लंबाई और ऊंचाई मतलब height, length into height, okay. तो एक बार और, क्योंकि अभी मैंने दिखाया दो बार शामिल है, ये हो गया आपका चार हो गया ना, एक और बच रहा है, वो कौन, नीचे, नीचे क्या है भाई, नीचे क्या है, इस लंबाई चौड़ाई ऊंचाई क्या बोलोगे इसे, हम्म, लंबाई है और चौड़ाई है ना, क्या है कि कुछ और है, बोलो क्या है इसमें, लंबाई चौड़ाई है ना इसमें, हम्म, नीचे लंबाई चौड़ाई है, तो प्लस एल इंटू बी यानी लेंथ इंटू ब्रॉथ। और एक चीज और ध्यान रखना, इसका ऊपर वाला इसको खाली छोड़ देना है, क्योंकि इसको खुला रखना है बोल रहा है, इसको ऐसे खोल देना है डिब्बा, इसमें मेरी इज्जत देख लोगे, दिखा दूंगा कुछ रखा है। तो ये क्या है, ऐसे खोल दोगे, ठीक है, ऊपर वाला नहीं निकालना, इसलिए पांच ही कर रहा हूँ, कह रहा खुला छोड़ना डिब्बा को। चलो अब क्या करना है, सबको जोड़ लो बाबू, जोड़ लो भैया, कोष्टक खुलेगा, आप जानते हो क्या हो जाएगा, ये बी का एच में मल्टीपल होगा तो ये आपका बी एच हो जाएगा, प्लस ये भी आपका बी एच हो जाएगा, एल एच हो जाएगा, कोई बताता नहीं डिटेल में बता दे रहा हूँ, प्लस ये भी एल एच हो जाएगा, प्लस ये भी एल बी हो जाएगा। देखो बी एच बी एच दो बार है, ठीक है भाई, एल एच भी दो बार है बाबू, तो ये आपका सूत्र बन जाएगा क्या, ये टू बी एच और ये टू एल एच हो जाएगा। मैं डिटेल में बहुत बता रहा हूं आपको। तो ये two B H plus two L H और प्लस ये एल बी, ध्यान रखना इन दोनों में कॉमन हो जाएगा राजा दो, तो ये आपका हो जाएगा V H plus L B, ना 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 B H plus L H, ठीक है, कोष्ठक बंद, और ये एल बी अलग से हो जाएगा। इसी में मान रख दो लाके भाई साहब, जितने भी मान दिए आपको, ठीक है, सारा आंसर आपका आ जाएगा। चलो मान रख के मैं हल करवा देता हूं, लिखते चलो। दो देखो भैया चौड़ाई कितनी थी? बी मतलब चौड़ाई बाबू, ठीक है? चौड़ाई कितनी थी? 1.25 point two five into H. Height कितनी थी? पैंसठ सेंटीमीटर। एक चीज़ यहाँ समझ लो साइड में, ठीक है? देखो भैया यहाँ समझ लो, चूँकि वन मीटर में सौ सेंटीमीटर होता राजा, और इसलिए वन सेंटीमीटर में एक बटा सौ मीटर होता है, ठीक है? समझ रहे हो? इसलिए जब एक सेंटीमीटर में एक बटा सौ मीटर होता है तो पैंसठ सेंटीमीटर में बाबू पैंसठ बटा सौ मीटर होता है, ठीक है? और पैंसठ बटा सौ को अगर तुम हल करोगे राजा तो ये zero point six five metre आएगा, समझ गए? इसलिए मैंने हाइट को पैंसठ सेंटीमीटर पे zero point six five metre लिख दिया था, ठीक है? क्लियर? चलो अब हाइट पे क्या रखोगे? Zero point six five, okay done, plus L यानी length 1.5 point five into height zero point six five, ये मैंने अंदर के सारे मान को पुट कर लिया, ओके डन। बाहर में आ जाओ, प्लस एल यानी लंबाई, बी मतलब ब्रॉड यानी चौड़ाई 1.25 इन सबको आपको कैलकुलेशन कर लेना है और आंसर आपके सामने पटक पटक के आ जाएगा। चलो ऊपर मिटाओ, ऊपर मिटा रहा हूँ, लिख लो जल्दी से, बहुत जल्दी करो, स्क्रीनशॉट ले लो बेटो, बट्टो बट्टो जल्दी जल्दी। देखो अब इसमें बेटा आपको कैलकुलेशन आना चाहिए बाबू, ठीक है? इनको दोनों को आप गुणा करोगे तो ज़ीरो पॉइंट लिखो आगे लिखो फटाफट पहले, दो, इनको दोनों को गुणा करोगे तो zero point eight one two five आएगा, गुणा करना सीख लो। प्लस इन दोनों को क्या करना है, इन दोनों को भी मल्टीपल करना है, इनको मल्टीपल करोगे क्या आएगा जानते हो? ये आएगा। इतना तो आपको आना ही चाहिए कैलकुलेशन। और ब्रैकेट बंद प्लस इन दोनों का गुणा कर लो, 1.875 आएगा, ठीक है भाई साहब। इन दोनों को जोड़ लो राजा, इनको जोड़ोगे तो कितना आएगा जानते हो? बोलो, सत्रह समथिंग आएगा, one point seven eight seven five, one point seven eight seven five लगभग। जोड़ लो इनको नीचे ऊपर रख के, नहीं आता तो कमेंट करके बताना कि मुझे जोड़ना नहीं आ रहा है, तो कोई उपाय बताया जाएगा आपको। हाँ, इनको गुणा कर लो भाई साहब, कितना आएगा जानते हो? इतना आएगा, एक अंक पर दशमलव आएगा, plus one point eight seven five. इनको आप फाइनल में जब जोड़ोगे बाबू तो आपका आएगा five point four five zero zero metre का स्क्वायर आंसर आएगा। इसमें कोई डाउट नहीं ना? ये आपका फर्स्ट पार्ट हो गया। इसमें सेकंड पार्ट भी पूछा है, जल्दी से इसे लिख लो, मैं सेकंड पार्ट पे आगे बढ़ता हूँ, कर लो जल्दी से। चलो स्क्रीनशॉट लो फटाफट।
ठीक है, ओके, चलो। तो बेटा देखो अगला इसका सेकंड पार्ट क्या कहता था, ध्यान दो क्वेश्चन में एक बार स्क्रीन पर फिर से आ रहा है। देखो सेकंड पार्ट में क्या कह रहा है, ध्यान से देखो, कह रहा है इस सीट का मूल्य यदि वन मीटर सीट का मूल्य बीस रुपया है, ये थोड़ा अलग गलत लिखा मुझे लग रहा है। इस सीट का मूल्य यदि वन मीटर सीट का मूल्य बीस रुपया है, यानी वन मीटर स्क्वायर सीट का मूल्य बीस रुपया है, ठीक है। क्वेश्चन ये है, किताब में देख लेना, वन मीटर स्क्वायर सीट का जो मूल्य है बाबू वो क्या है, बीस रुपए है। तो टोटल सीट का प्राइस ज्ञात करना है, इस सीट का मूल्य मतलब निकालना है, ठीक है। आ, देखो कोई भी सीट या प्लाई या कोई ऐसा चीज अगर आप लेने जाते हो तो उसमें उसका जो प्राइस होता है वो वन मीटर का नहीं होता, वन मीटर स्क्वायर का होता है। जैसे ये बोर्ड बना है ना, अगर कोई व्हाइट बोर्ड लेने जाएगा तो इसका प्राइस ऐसे बताते हैं मीटर स्क्वायर में, ठीक है, मीटर में नहीं। तो क्या करोगे, दूसरा लिखो फटाफट, इसको मिटाओ, सेकंड पार्ट में लिखो यहाँ पर, चूंकि चूंकि वन मीटर स्क्वायर सीट का मूल्य बराबर बीस रुपया, ये क्या है, दिया है, ठीक है बाबू। तो यहाँ लिखो, इसलिए 5.45 मीटर स्क्वायर सीट का मूल्य बराबर क्या करोगे जानते हो, बीस से इसको गुणा कर दोगे, ठीक है भाई साहब, ठीक है बाबू, इसका मल्टीपल कर दोगे तो आपको मिल जाएगा one zero nine point zero zero metre, अरे रुपया आएगा भैया, रुपया, ठीक है, एक सौ नौ रुपये लगभग। समझ में आया? इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कंप्लीट हो गया। बच्चों आज क्लास शुरू होने में काफ़ी देर हुई थी, इसके लिए माफ़ी चाहते हैं क्योंकि क्वेश्चन में बहुत सारा इसमें तिकड़म था, समझाना था। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आज के लिए इतना ही। अगला क्वेश्चन अगली क्लास में। क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर कुछ भी डाउट है तो पूछें, ठीक है। अगर आपको मैथ में कुछ भी नहीं आता, आप बहुत ही कमजोर हैं या कैलकुलेशन वगैरह नहीं आ रहा, तो आप PVRstudy का पहले बेसिक मैथ ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है बच्चा। देखो इस समय विशेष ऑफर चल रहा है आप लोगों के लिए, वन से कक्षा दस तक का पूरा basic math solution part wise system से मिल जाएगा। डाउट आप व्हाट्सएप पे पूछ पाएंगे, सब कुछ क्लियर कर पाएंगे मात्र पाँच सौ रुपये में। अभी आपका ये ऑफर बढ़ा दिया गया है अट्ठाईस तारीख तक, ठीक है। अगर आप चाहें तो इस पे इसको ले सकते हैं, नंबर नीचे चल रहा है स्क्रीन पर, उस पर संपर्क करिए, ठीक है। बात पक्की ना, कोई डाउट तो बताइए। चलें आगे बढ़ें, ठीक है, तो नोट करते जाइए फटाफट। चलिए फिर अगली क्लास में मिलेंगे। जय हिंद।